मेरे इस चैनल में आप सभी का स्वागत है। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल की घंटी को दबाना बिल्कुल मत भूलिए। जैसे ही मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो।
करेंगे लिमिट मार्केट और STOP LIMIT क्या होता है। आपको बता दें कि आपको अपने फ्रंट पेज BINANCE पे जाना है, वहाँ पे आप इसको लॉगिन कर लीजिए। अगर आपने अभी तक BINANCE पे लॉगिन नहीं किया है या फिर अभी तक अपना अकाउंट नहीं बनाया हुआ है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से जाके अपना जो है लिंक बना सकते हैं। तो फ्रेंड आप जो है BINANCE पे जाइए। अगर जैसे ही BINANCE पे जाएंगे आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन दिखेगा, एक दिखेगा लिमिट और एक दिखेगा मार्केट और एक दिखेगा STOP LIMIT. ये तीनों चीज़ क्या होते हैं BINANCE में, मैं आपको वन बाय वन डिटेल में बता रहा हूँ। देखिए लिमिट क्या होता है, लिमिट में क्या होता है कि अगर आप कोई भी कॉइन, कोई भी कॉइन अगर आप स्पेसिफिक प्राइस पे ख़रीदना चाहते हैं तो वहाँ पे आप लिमिट का यूज करेंगे। जैसे मान लीजिए अभी यहाँ पे देखिए, अभी ये बिटकॉइन का प्राइस तैंतीस हज़ार एक सौ रुपये चल रहा है, ठीक है। तो आप सोच रहे हैं कि अभी इसका प्राइस जो है तीस हज़ार डॉलर जाएगा तो तब जाके मैं इसको ख़रीदूँगा। तो आप यहाँ पे जो है तीस हज़ार डॉलर डाल दीजिए। जैसे ही आप यहाँ पे तीस हज़ार डॉलर एंट्री करेंगे और कितना अमाउंट आप बीटीसी खरीदना चाहते हैं वहाँ पे डाल दीजिए। उसके बाद फिर आप यहाँ पे बाय बीटीसी कर दीजिए, आपका आर्डर प्लेस हो जाएगा। ये आपका लिमिट होता है। लिमिट में आप पर डिपेंड करता है कि आप किस प्राइस पे कोई भी कॉइन खरीदना चाहते हैं। फिर उसके बाद आपका आता है मार्केट। आपको बता दें कि मार्केट जो होता है ये आप पर डिपेंड नहीं करता है। ये मार्केट जो है, जो देखिए यहाँ पे फ्रंट में जो <clears throat> चल रहा है, इस प्राइस पे आपका ये कॉइन जो है बाई होगा। मतलब कि मार्केट में ऑन the spot आपका कोई भी कॉइन जो है बाई हो सकता है, लेकिन वो प्राइस जो है मार्केट का रहेगा, आपका प्राइस नहीं रहेगा। मतलब जैसे ही आप मार्केट करेंगे यहाँ पे ये मार्केट लिखा लिखेगा और यहाँ पे जो प्राइस चल रहा होगा उतनी समय तुरंत आपका आर्डर जो है प्लेस हो जाएगा। इस तरीके से मार्केट जो है, आप मार्केट में अगर आपको तुरंत कोई कॉइन खरीदना चाहते हैं तो तब आपको मार्केट यूज करना चाहिए। फिर आपका आता है STOP LIMIT. देखिए STOP LIMIT कुछ इन दोनों से कुछ डिफरेंट है। देखिए मान लीजिए अगर आपको लगता है कि अभी जो है, अभी प्राइस जो है तैंतीस हज़ार एक सौ अट्ठासी पे है, और आपको लगता है कि अभी प्राइस नीचे भी जा सकता है और ऊपर भी जा सकता है, आपको लगता है कहीं अगर मैंने अगर आर्डर नहीं लगाया तो हो सकता है ये पैंतीस हज़ार पहुंच जाए और आप खरीदना चाहते हैं अभी, तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आपको STOP LIMIT यूज़ करना पड़ेगा। देखिए आप यहाँ क्या करिए, आपको यहाँ पे पैंतीस हज़ार लिखना है और उसके बाद यहाँ पे क्या लिखना है, यहाँ पे लिखना है पैंतीस हज़ार सौ। मतलब इसका मतलब ये हुआ कि जैसे ही इसका प्राइस पैंतीस हज़ार के ऊपर जाएगा, ये आर्डर पैंतीस हज़ार सौ रुपये के रेट से आर्डर ये प्लेस हो जाएगा। जैसे ही मार्केट पैंतीस हज़ार के ऊपर जाएगा, हमारा ये आर्डर इतने पर क्या हो जाएगा, कॉइन ये हमारा बाई हो जाएगा। और यहाँ पे आप जितना अमाउंट खरीदना चाहते हो वहाँ पे इसको एंट्री कर सकते हैं और बाई बीटीसी कर दीजिए। आपका आर्डर जो है जैसे ही मार्केट पैंतीस हज़ार पहुँचेगा, पैंतीस हज़ार के ऊपर पहुँचेगा, आपका आर्डर प्लेस हो जाएगा। और मान लीजिए आपने पैंतीस हज़ार पे लगाया हुआ है और मार्केट जो है तीस हज़ार पहुँच गया, तब और भी अच्छी बात है, आप अपना दोबारा जो है STOP LIMIT क्या करिए, रिमूव करिए, दोबारा आप अपना जो है लिमिट जो है यूज करिए और वहाँ से आप इसको बाई कर सकते हैं। इस तरीके से ये STOP LIMIT आपका बहुत ही अच्छा फंक्शन है, आप STOP LIMIT मैक्सिमम यूज किया करिए, क्योंकि मार्केट प्राइस मान लीजिए अभी जो है प्राइस ऊपर है और आप चाहते हैं कि प्राइस और नीचे चला जाए, तब आप खरीदना चाह रहे हैं, तो STOP LIMIT यूज करिए, शायद आप जो है कुछ प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। सेम इसी तरीके से आपको सेल में भी करना है। अब सेल में क्या करना है, देखिए लिमिट में अगर आपको कोई कॉइन सेल करना है तो आप जो है स्पेसिफिक प्राइस पे सेल करना चाहते हैं, आपको लगता है कि ये मार्केट चालीस हज़ार पे जाएगा, चालीस हज़ार में इसको सेल करूँगा, तो आप यहाँ पे चालीस हज़ार पे लगा के आप इस कितना अमाउंट सेल करना चाहते हैं और उसके बाद सेल कर दीजिए। आपका अमाउंट जैसे ही होगा आपका जो आर्डर प्लेस हो जाएगा। अब मार्केट में क्या होता है, मान लीजिए अभी आपको लगता है कि अभी हमको तुरंत जो है सेल करना है, तो अब आप जो है मार्केट का यूज करिए और आपका आर्डर तुरंत जो है सेल हो जाएगा। STOP LIMIT में सेम इसके जस्ट उल्टा करना है। इसमें क्या करना है आपको, यहाँ पे आपको देखिए, यहाँ पे आपको जैसे क्या करना है, आपको यहाँ पे करना है क्या, मान लीजिए तैंतीस हज़ार पाँच सौ और यहाँ पे आप कहिए तैंतीस हज़ार चार सौ। इसका मतलब ये है, या फिर यहाँ पे ये लगाइए बत्तीस हज़ार बत्तीस हज़ार लगाइए, बत्तीस हज़ार पाँच सौ और यहाँ पर लगाइए बत्तीस हज़ार चार सौ। इसका मतलब यह है कि जैसे ही ये मार्केट बत्तीस हज़ार पाँच सौ के नीचे जाएगा, हमारा आर्डर बत्तीस हज़ार चार सौ पे सेल हो जाएगा और हम लास्ट से बच जाएंगे। मान लीजिए आपके पास कुछ बिटकॉइन है, कुछ बी टी सी आपके पास है और आपको लगता है कि मार्केट अभी क्रैश हो जाएगा और बिटकॉइन का प्राइस मान लीजिए पच्चीस हज़ार चला जाएगा, तब आप क्या करेंगे? और आप मान लीजिए ध्यान नहीं दिए तो होगा क्या, आप यहाँ पे बत्तीस हज़ार पाँच सौ लगाइए और यहाँ पे बत्तीस हज़ार चार सौ लगाइए। इसका मतलब यह है जैसे ही मार्केट बत्तीस हज़ार पाँच सौ के नीचे जाएगा आपका आर्डर बत्तीस हज़ार चार सौ पे सेल हो जाएगा और बत्तीस हज़ार पाँच सौ को नीचे नहीं गया तो आपका आर्डर ऐसे का ऐसे ही रहेगा। आप दोबारा फिर इसको रिमूव कर सकते हैं और अपना जो है लिमिट जो है बढ़ा भी सकते हैं और घटा भी सकते हैं। तो फ्रेंड ये तीन सेक्शन लिमिट, मार्केट और STOP LIMIT, ये आपको हमेशा यूज करने हैं। वैसे बता दूं कि STOP LIMIT बहुत ही अच्छा फंक्शन है, आप STOP LIMIT को यूज करिए। तो फ्रेंड इस वीडियो में इतना ही। अगर आप चैनल पे बिल्कुल भी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल की घंटी को दबाना मत भूलिए और वीडियो को जितना हो सके उतना लाइक करिए। Thank you.